दोस्तों, हम अपने घर के अंदर ये सोचते हैं कि मतलब थोड़ा सा भी स्पेस नहीं है और कौन सी सब्जी को ग्रो करेंगे और सब्जियां कहाँ ग्रो होती हैं अच्छे से। तो मैं आज आपको बताने वाली हूँ इस सब्जी के बारे में जो कि आसानी से ग्रो हो जाती है। केमिकल वाली सब्जी से ठीक है, भले ही हम केमिकल वाली सब्जी खा रहे हैं और ग्रो नहीं कर सकते, एटलीस्ट एक तो सब्जी तो हम अपने घर के अंदर ग्रो कर सकते हैं, अपने kitchen garden के अंदर। अभी तक आपने garden gupshup को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा फर्दर अपडेट्स के लिए। अब बात कर लेते हैं अपने हरी प्याज के पौधे की। तो देखिए, आपको सिर्फ क्या करना होगा, मिट्टी का ध्यान रखना होगा। छोटा सा देखिए यहाँ पे गमला है, छोटे से गमले के अंदर आप क्या कर सकते हो, सिर्फ 50% कोकोपीट, 20% आपको वर्मी कंपोस्ट और बाकी परसेंट आपको यहाँ पे garden सॉइल को मिलाना है। इस तरीके से आपको मिट्टी का, सॉइल का कंपोजिशन बनाना है जिसमें आपकी जो सब्जी है वो अच्छे से ग्रो हो सकती है। दूसरी चीज़, इस पौधे को अगर सनलाइट ना भी मिले ना तो भी अच्छे से ग्रो कर जाएगी, बस इसको ताज़ी हवा मिलनी चाहिए। तो आप इसको अपनी बालकनी में ग्रो कर सकते हैं। तीसरी चीज़ इस पौधे के साथ, अब ये देखिए जैसे हरी जो मतलब जो प्याज हम लाते हैं घर के अंदर, इस तरीके की जो प्याज मिलती है उसमें छोटे छोटे से मतलब ये ग्रीन ग्रीन से आने शुरू हो जाते हैं ना, वो प्याज आप ऑप्ट कर लीजिए। उसको ऑप्ट करने के बाद उसको हल्का सा गड्ढा करना है और गड्ढे के अंदर हल्का सा इसको लगा देना है। और लगाने के बाद क्या होगा, लगाने के बाद आप थोड़े ही दिन बाद देखेंगे कि इतनी सारी आपकी हरी प्याज ग्रो हो जाएगी। ये देखिए, ये देखिए कितनी सारी हरी प्याज है और ये ऑर्गेनिकली है, which means ये केमिकल फ्री है। अब बात कर लेते हैं कि अब इसका क्या होगा। तो जब आप इस अपने पौधे को हार्वेस्ट करेंगे ना, तो ये देखिए ये पूरा अंदर से आपको हरी प्याज की लुक देगा। अभी मैं निकालना नहीं चाहती <laughs> मैं चाहती हूँ थोड़ा सा और ग्रो हो जाए। और इसमें एक चीज़ और है, अगर देखिए मैं आज इसको यहाँ तक काट देती हूँ ना, यहाँ तक, तो फ्यूचर में क्या होगा, फिर से ये ग्रीन ग्रीन जो मतलब ये आपको स्टॉक्स दिखाई दे रहे हैं फिर से ग्रो हो जाएंगे। कब तक ग्रो होंगे, जब तक इसके अंदर जो रूट्स हैं वो खराब ना हो जाए, तब तक आप इन मतलब इन जो ये आपके स्टॉक्स ये दिखाई दे रहे हैं हरी प्याज के, आप इसको सैलड में भी गार्निश कर सकते हो, आप इसकी सब्जी भी बना सकते हो, आप इसका सूप भी बना सकते हो। अब चौथी चीज़ क्या ध्यान रखना होगा, वाटरिंग का ध्यान रखना होगा, पानी का ध्यान रखना होगा। जैसे ही मिट्टी सूख जाए वैसे ही आप इसको पानी दे दीजिए। ज़्यादा पानी मत दीजिएगा, ज़्यादा पानी देंगे ना तो जो इसके अंदर रूट्स बन रही हैं धीरे धीरे वो क्या हो जाएंगी, वो गलने लग जाएंगी ज़्यादा पानी से। तो पानी तभी देना है जब मिट्टी बिल्कुल सूख गई हो, और पानी हमें ऐसा देना है कि हमें दिख जाए कि जो एक्सेस अमाउंट में जो पानी है वो नीचे बॉटम होल से, नीचे जो छेद होता है गमले के, उससे बाहर आना शुरू हो जाए।
तो इस तरीके से आपको हरी प्याज की सब्जी आराम से ग्रो कर सकते हैं बिना सीड्स के और बिना किसी हार्ड वर्क के। ये एक ऐसी सब्जी है। अब एक चीज़ और बताऊंगी मैं आपको, जैसे ही आपका प्लांट धीरे धीरे मैच्योर होने लगेगा ना, तो देखिए इस तरीके की आपको फूल दिखाई देंगे छोटे छोटे, इसी के अंदर बीज होते हैं। मैंने बहुत सारे अपने इसके जो बीज आए थे ना, मैंने अपने काफ़ी रिलेटिव्स को और काफ़ी जो नेबर में है उनको दे दिए थे। तो आप क्या कर सकते हो इन फ्यूचर, क्या करोगे, जब ये ब्राउन हो जाएगा ना ये पार्ट, ये जो फूल दिखाई दे रहा है, इसी को आप प्रिजर्व कर लो और फिर इसको गमले के अंदर लगा दो। फ्यूचर में जो ये सीड्स होंगे इससे भी आप अपने हरी प्याज के पौधे को ग्रो कर सकते हो। जैसे अपराजिता में होता है, अपराजिता क्या करता है अपने ही मतलब देखिए मैं एक मिनट दिखा देती हूँ अपराजिता को भी। जैसे मेरा अपराजिता है ये वाला आप जो देख रहे हैं, यहाँ पे रुकिए, इसके सीड्स ये देखिए, ये जो इसकी इस तरीके से ये सीड्स को प्रोड्यूस करता है, बीन्स की जो शेप को आपको दिखाई दे रहा है। जैसे इसको मैं पील करूंगी, छीलूंगी और उसके बाद इसमें से जो बीज निकलेंगे ना वो अपराजिता के बीज होंगे। तो इसी तरीके से ना आप अपने इस पौधे को भी ग्रो कर सकते हैं। आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ऐसे ही अपडेट्स के लिए।